आज के इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि csc के माध्यम से niwas praman patra kaise बनाते हैं, या फिर कह सकते हैं कि csc के माध्यम से जो आपको ई डिस्ट्रिक्ट की आईडी मिली होती है उससे आप जो है niwas praman patra kaise अप्लाई कर सकते हैं। ठीक, पूरा प्रोसेस हम आपको इस वीडियो में बताएंगे। सबसे पहले हम डॉक्यूमेंट के बारे में बता देते हैं कि कौन-कौन से डॉक्यूमेंट लगेंगे niwas praman patra बनाने के लिए। तो यहाँ पे मैंने डॉक्यूमेंट को रेडी करके रखा है। कैंडिडेट का एक फ़ोटो आपको रख लेना है जो कि 50 के बी से कम में होना चाहिए। तो यहाँ पे देख सकते हैं 4-5 के बी की है, और उसका आधार कार्ड रख लेना है। ठीक, एड्रेस प्रूफ के तौर पे वो 100 के बी से कम में होना चाहिए। फोटो के अलावा जो भी डॉक्यूमेंट लगेंगे 100 के बी से कम होना चाहिए, फोटो 50 के बी से कम होना चाहिए। ठीक, तो यहाँ पे देख सकते हैं 98 के बी की है। और अगर आधार कार्ड नहीं है, जैसे मान लीजिए किसी महिला की शादी हो रही है, तो उस केस में आपको प्रधान का निवास जो है बनाना होगा, प्रधान से एक प्रमाणित करवाना होगा एक niwas praman patra के फॉर्मेट पे। ठीक, तो इस प्रकार से कोई भी एड्रेस प्रूफ आपको देना होगा, कोई ज़रूरी नहीं है कि आधार कार्ड ही होना चाहिए, वोटर आईडी कार्ड भी लगा सकते हैं और कोई भी डॉक्यूमेंट है तो उसे भी लगा के आप niwas praman patra बना सकते हैं जिसमें कि आपको पूरा एड्रेस दिया गया हो। ठीक, उसके बाद में एक स्वप्रमाणित घोषणा पत्र होता है कुछ इस प्रकार से, तो इसे भी आपको भर के जो है अपलोड करना होता है। ठीक, इसे डाउनलोड करने का जो लिंक है यहीं पे नीचे देखेंगे तो इसी वेबसाइट पे, यानी कि जब आप ई डिस्ट्रिक्ट की वेबसाइट पे आएंगे तो यहाँ पे देख सकते हैं एक स्वप्रमाणित घोषणा पत्र अपलोड करने का ऑप्शन दिया है, आप इसके ऊपर क्लिक करके उस फॉर्म को जो है डाउनलोड कर सकते हैं। ठीक, हम आपको शुरू से पूरा प्रोसेस बताते हैं कैसे आपको अप्लाई करना है। गूगल खोलना है और टाइप करना है आपको ई डिस्ट्रिक्ट यूपी। ठीक, ई डिस्ट्रिक्ट यूपी, खासकर हम उत्तर प्रदेश के लिए बता रहे हैं, बाकी अगर आप अदर स्टेट से हैं तो अपने स्टेट का नाम कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं। ठीक, यहाँ पे देख सकते हैं गवर्नमेंट ऑफ उत्तर प्रदेश करके दिया है, और जो वेबसाइट का लिंक है district dot U P dot G O V dot in, आपको क्या करना है इसके ऊपर क्लिक करना है, जिसके बाद में जो वेबसाइट अभी मैंने आपको खोल के दिखाया तो खुल के आ जाएगी। यहाँ पे आपको ई डिस्ट्रिक्ट लॉगिन के ऊपर क्लिक करना है। ठीक, जैसे आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको सेलेक्ट करना है C S C E district user, और यहाँ पे आपको अपना यूजर नेम और यहाँ पे पासवर्ड डाल देना है ई डिस्ट्रिक्ट का। ठीक, और जो कैप्चा कोड दिया है इस कैप्चा कोड को डालना है, कैपिटल में है तो कैपिटल में डालना है, स्मॉल में है तो स्मॉल में डालना है, और उसके बाद में नीचे सबमिट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है, जिसके बाद में आपका जो ई डिस्ट्रिक्ट आईडी है लॉगिन हो जाएगी। ठीक, अब यहाँ पे देख सकते हैं आपको कई सारे ऑप्शन मिल जाएंगे, जैसे जात प्रमाण पत्र, niwas praman patra, आय प्रमाण पत्र, सारा कुछ यहीं से अप्लाई कर सकते हैं। फिलहाल इस वीडियो में हम आपको niwas praman patra बनाने का पूरा प्रोसेस बताने वाले हैं। तो हम क्लिक करते हैं यहाँ पे niwas praman patra के ऊपर। ठीक, जैसे आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो जो niwas praman patra अप्लाई करने का फॉर्मेट है, यानी कि जो फॉर्म है आपके सामने कुछ इस प्रकार से खुल के आएगा। ठीक, अगर आप ग्रामीण क्षेत्र से हैं तो ग्रामीण पे यहाँ पे टिक रहने देंगे, अगर आप नगरीय क्षेत्र से हैं तो आप नगरीय के ऊपर क्लिक करेंगे। फिलहाल मेरा ग्रामीण का है तो मैं यहीं पे टिक रहने देता हूँ। ठीक, अब यहाँ पे प्रार्थी का नाम, सबसे पहले यहाँ पे प्रार्थी का नाम आपको हिंदी में डाल देना है, ठीक। उसके बाद में जिसके नाम से यानी कि niwas praman patra बना रहे हैं हिंदी में डालिएगा। उसके बाद में प्रार्थी का नाम यहाँ पे अंग्रेजी में डालिएगा, हिंदी और अंग्रेजी दोनों में डालना है। फिर उसके पिता या फिर पति का नाम डालना है, अगर वो मैरिड है, फीमेल है तो पति के ऊपर टिक करेंगे और यहाँ पे पति का नाम डालेंगे और यहाँ पे माता के नाम में जो है माता का नाम डालेंगे। अब जो है ये सब नाम चाहे तो आप हिंदी में डाल सकते हैं, चाहे फिर अंग्रेजी में डाल सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। फिलहाल हम यहाँ पे सारा हिंदी में ही आपको भर के दिखाएंगे, केवल प्रार्थी का नाम ही अंग्रेजी में भरेंगे। तो यहाँ पे देख सकते हैं मैंने नाम को डाल दिया। अब नीचे आएंगे, यहाँ पे मकान नंबर अगर आपको पता है तो डाल सकते हैं, चाहे तो आप खाली छोड़ सकते हैं, कुछ नहीं पता है तो जीरो जीरो यहाँ पे डाल सकते हैं, ठीक। उसके बाद में मोहल्ला और पोस्ट में अपने मोहल्ले और पोस्ट का नाम यहाँ पे आपको डाल देना है। और यहाँ पे आपका जिला का नाम आप अपने आप ही आईडी के हिसाब से जो है सेलेक्टेड रहेगा, तो यहाँ पे कुछ भी नहीं करना। तहसील में जाना है, यहाँ पे जो है तहसील अपनी सेलेक्ट कर लेना है, जो भी आपकी तहसील है, ठीक। तहसील सेलेक्ट करने के बाद में यहाँ पे थाना जो भी है आपको अपना थाना सेलेक्ट कर लेना है। ग्राम का नाम यहाँ पे जो भी है आपका ग्राम का नाम यहाँ से सेलेक्ट कर लीजिएगा, ठीक। तो यहाँ से मैं ग्राम का नाम भी जो है सेलेक्ट कर लेता हूँ। उसके बाद में यहाँ पे जन्म तिथि अगर आप डालना चाहते हैं तो डाल सकते हैं, नहीं तो कोई दिक्कत नहीं, इसे छोड़िए। जन्म का स्थान भी छोड़ सकते हैं, डालना चाहते हैं तो इसे भी डाल सकते हैं। मोबाइल नंबर डालना कंपलसरी है, तो मैं मोबाइल नंबर यहाँ पे एक डाल दे रहा हूँ, ठीक। मोबाइल नंबर मैंने डाल दिया। और यहाँ पे प्रमाण पत्र बनवाने का कारण, तो यहाँ पे आप जो भी कारण है उसे लिख सकते हैं, या फिर नहीं पता है तो आप लिख सकते हैं आवश्यक कार्य हो, आवश्यक कार्य हेतु, ठीक। तो यहाँ पे मैं डाल देता हूँ आवश्यक कार्य हेतु, ठीक, इस प्रकार से लिख सकते हैं। फिर नीचे जाएंगे और यहाँ पे आपको कुछ भी नहीं करना। फिर यहाँ पे जाना है जहाँ पे डॉक्यूमेंट को आपको अपलोड करना होता है, तो यहाँ पे जाएंगे, सबसे पहले फ़ोटो के ऊपर क्लिक करेंगे और कैंडिडेट का एक फ़ोटो जो है यहाँ से अपलोड कर लेंगे। चूज फाइल के ऊपर क्लिक करेंगे, फ़ोटो को सेलेक्ट करेंगे, अपलोड के ऊपर क्लिक करेंगे तो फोटो जो है अपलोड हो जाएगा। यहाँ पे देख सकते हैं फोटो अपलोड हो गया, ठीक। स्वप्रमाणित घोषणा पत्र के ऊपर क्लिक करेंगे, चूज फाइल के ऊपर जाएंगे और यहाँ से स्वप्रमाणित घोषणा पत्र को सेलेक्ट करेंगे, ठीक। इस प्रकार से सेलेक्ट नहीं हो दोबारा से करते हैं। यहाँ पे आ गया घोषणा पत्र, अपलोड के ऊपर क्लिक करेंगे और ये भी जो है आपका अपलोड हो जाएगा। जैसे ही आप अन्य के ऊपर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे जो भी डॉक्यूमेंट आप अपलोड कर रहे हैं अन्य में उसका नाम डालेंगे, तो मैं आधार कार्ड डाल दिया। चूज फाइल के ऊपर क्लिक करेंगे और आधार कार्ड को सेलेक्ट करेंगे, ओपन के ऊपर क्लिक करेंगे, अपलोड के ऊपर क्लिक करेंगे तो आधार कार्ड भी आपका अपलोड हो जाएगा। ठीक, ये सब भरने के बाद में नीचे जाएंगे, जो कैप्चा कोड दिया है जीरो सेवन एट थ्री, इसे यहाँ पे डालेंगे और डालने के बाद में एक बार जो है डिटेल को फिर से वेरीफाई ज़रूर कर लीजिएगा। खासकर यहाँ पे पिता और पति के नाम में मिस्टेक होता है, कुछ लोग पिता की जगह पे पति का नाम कर देते हैं, पति के नाम पे पिता का नाम, तो यहाँ पे सेलेक्ट करने में गड़बड़ी मत करिएगा, ठीक। अगर किसी मैरिड फीमेल का बना रहे हैं तो पति का नाम जरूर सेलेक्ट करिएगा। अब नीचे जाएंगे, दर्ज करें के ऊपर आपको क्लिक कर देना है, जिसके बाद में जो भी आपने डिटेल भरा है उसका पूरा प्रीव्यू आपके सामने आ जाएगा। जो भी चीज़ें आपने यहाँ पे भरा है एक बार आप सही से मैच कर लीजिए, सारा कुछ सही है। और जो भी डॉक्यूमेंट अपलोड किया है यहाँ पे देख सकते हैं, सारे डॉक्यूमेंट यहाँ पे शो कर रहे हैं। इनके ऊपर क्लिक करके आप चेक भी कर सकते हैं। फिलहाल हम दर्ज के ऊपर क्लिक करते हैं।
कोई गड़बड़ी है तो आवेदन संशोधित करने के ऊपर क्लिक करके आप संशोधित भी कर सकते हैं, ठीक। तो हम दर्ज के ऊपर क्लिक करते हैं, जिसके बाद में आपको जो है csc के जो जहाँ पे पेमेंट वाला पेज होता है उस पर फॉरवर्ड हो जाएंगे और यहाँ पे तीस रुपये का पेमेंट कटता है, जिसमें कि अट्ठारह रुपये कुछ पैसे आपका कटना है, बाकी आपका जो है वापस हो जाता है, लगभग बारह बारह रुपये आपका वापस हो जाएगा। वैलिडेट के ऊपर क्लिक करेंगे पासवर्ड डाल के, उसके बाद में यहाँ पे आपको अपना जो csc का पिन है उस पिन को डालिएगा और पे के ऊपर क्लिक कर दीजिएगा, ठीक। तो जैसे आप पे के ऊपर क्लिक करेंगे आपका पेमेंट जो है सक्सेसफुली हो जाएगा और आपको proceed forward to approval authority के ऊपर क्लिक करना है, जिसके बाद में आपका जो niwas praman patra है अप्लाई हो जाएगा। कस्टमर को रिसिप्ट देना चाहते हैं तो आप इसी का प्रिंट निकाल के दे सकते हैं और इस आवेदन संख्या को नोट कर लीजिएगा फ्यूचर में जो है स्टेटस चेक करने के लिए। अब यहाँ पे जो है हम इसे करते हैं बैक, क्योंकि अभी मुझे और भी बनाना है, बाकी आप क्लोज कर देंगे, ठीक। अगर आपको अप्लाई नहीं करना है तो सिंपल से आप क्लोज कर सकते हैं, ठीक। तो इस प्रकार से आप जो है csc से niwas praman patra के लिए जो है अप्लाई कर सकते हैं। तो I hope ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर।